थियोडोलाइट उपकरण की सहायता से क्षैतिज कोण मापन की जो दूसरी विधि है वो है रेपिटेशन मेथड, अर्थात आवृत्ति विधि। तो आवृत्ति विधि क्या होती है इसको हम समझेंगे इस टॉपिक के अंतर्गत। इस विधि में क्या करते हैं हम कि एक ही कोण को उपकरण की सहायता से बार बार मापते हैं। बार बार जो कोण मापना हो गया वो एक तरीके से रिपीट हो रहा है कार्य, तो आवृत्ति हो रही है, इसी वजह से हम इसको आवृत्ति विधि कहते हैं। तो इसकी जो परिभाषा है उसको हम लिखेंगे कि आखिर क्या होता है आवृत्ति विधि, तो इसको हम नोट डाउन कर लेंगे यहाँ पर। क्षैतिज कोण मापन की वह विधि मापन की वह विधि जिसके अंतर्गत एक कोण को बार बार मापकर पिछले मान में जोड़ते हैं तथा प्राप्त कुल मान प्राप्त कुल मान में प्रेक्षणों की कुल संख्या से भाग देकर औसत मान ज्ञात कर लेते हैं। यहाँ पे दो चीज़ें बार बार मापते हैं और जो हमको प्राप्त कुल मान आएगा उसमें किसका भाग देंगे, प्रेक्षणों की संख्या। तो एक तरीके से जो हमारा आ जाएगा औसत मान हमारा जो आएगा वो क्या होगा, कुल कोण का मान बटा में कुल प्रेक्षण की संख्या। चूँकि इस क्रिया में सामान्य विधि की तुलना में हमको काफ़ी अधिक शुद्ध मान मिलता है, तो इस पॉइंट को भी हम एक नोट के रूप में लिख लेंगे कि इस विधि के द्वारा विधि के द्वारा सामान्य विधि द्वारा कोण मापन से अधिक शुद्ध मान अधिक शुद्ध मान प्राप्त होते हैं, प्राप्त होता है। तो ये दो पॉइंट हम लिख सकते हैं। अगर पूछे कि आवृत्त विधि क्या है तो उसमें हाँ परिभाषा के रूप में इसको हम लिख सकते हैं। अब जो आवृत्त विधि को करने का जो स्टेप है उसको देखेंगे कि कैसे कार्य किया जाता है, इसके अंतर्गत कैसे आवृत्त विधि में कोण का मापन हम करते हैं। आवृत्त विधि को करने का जो स्टेप है वो बिल्कुल सामान्य विधि के द्वारा जो हम कोण मापन करते हैं उसके कुछ स्टेप इसमें शामिल रहते हैं। तो जैसे कि उसमें सबसे पहले हमने क्या किया था सामान्य विधि में कि अपना जो थियोडोलाइट उपकरण है उसको बिंदु क्यू पर हमने स्थापित करके उसका समतलन और केंद्रण किया था। उसके बाद हमने क्या किया था कि दोनों वर्नियर जो ऊपरी प्लेट और निचली प्लेट हैं उन दोनों प्लेटों को हमने ढीला करके एक दूसरे के विपरीत दिशा में घुमा दिया था। और घुमाने के पश्चात क्या किया था कि जो ऊपरी प्लेट का जो सूचक होता है तीर है उसको निचली प्लेट के जीरो जीरो से हमने मिलाया था। पहले लगभग में मिलाया, फिर शुद्ध रूप से मिलाने के लिए दोनों प्लेटों को कस दिया, फिर मंद गति पेच की सहायता से हमने जीरो जीरो से मिलाया था। उसके बाद मिलाने के बाद फिर हमने बिंदु P को लगभग में हाँ जो हमारी निचली प्लेट है उसको ढीला करके फिर बिंदु P को हमने लगभग में साधा, फिर निचली प्लेट को हमने कस दिया, फिर मंदगति पेच की सहायता से बिंदु P को फिर हमने शुद्ध रूप से साधा था। और उसके बाद फिर हमने उसको साधने के पश्चात जो हमारी अपर प्लेट है उस ऊपरी प्लेट को हमने फिर ढीला किया और फिर अपना जो उपकरण है उसको क्षैतिज समतल में क्लॉकवाइज दिशा में घुमाते हुए हमने बिंदु आर को साधा था, पहले लगभग में फिर शुद्ध रूप में। इस तरीके से हमारा मान आ गया था। तो ये जो पांच स्टेप थे वो सभी पांच स्टेपों को हम इस विधि में भी करेंगे। तो आवृत विधि में जो सबसे फर्स्ट स्टेप हो जाएगा उसको हम पिछला वाला ही दोहराएंगे। स्टेप नंबर वन में जैसे हमने सामान्य विधि में बताया था कि जो हम बिंदु Q पर क्या करते हैं कि उपकरण को स्थापित कर देते हैं और उसके बाद फिर हम केंद्रण का कार्य करते हैं, फिर समतलन का कार्य करते हैं। और उसके बाद फिर हम क्या करेंगे कि हम थियोडोलाइट उपकरण की जो अपर और लोअर प्लेट है उन दोनों प्लेटों को ढीला करेंगे। तो यहाँ पे दोनों प्लेटों को हम ढीला कर देते हैं। फिर एक दूसरे के विपरीत दिशा में घुमाने के बाद क्या करते हैं कि जो अपर प्लेट का तीर है, अपर प्लेट के तीर को निचली प्लेट जो है हमारी निचली प्लेट उसके जीरो जीरो पर लगभग में हमने सेट किया। और लगभग में सेट करने के बाद हमने बताया था कि हम चेक करेंगे कि हमारी जो वर्टिकल चक्री है वो बाईं ओर है या दाईं ओर, तो वो बाईं ओर थी, इसलिए जो ये हम स्टेप कर रहे हैं ये फेस लेफ्ट ऑब्जर्वेशन के अंतर्गत आएगा। और इसके बाद स्टेप नंबर थर्ड में हम फिर दोनों प्लेटों को जो हमने ढीला किया हुआ था, अब यहाँ पर दोनों प्लेटों को हम कस दे रहे हैं। और फिर ऊपरी मंद गति पेंच की सहायता से हम क्या करेंगे, निचली प्लेट के जीरो जीरो पर हम क्या करेंगे, शुद्धता से साधेंगे यहाँ पर। तो जब हमारी दोनों प्लेटें कसी रहेंगी तभी हम मंद गति पेच को चला सकते हैं। और जब शुद्धता से यहाँ पर सेट कर लेंगे उसके बाद हम दोनों वर्नियर जो हमारे हैं, वर्नियर ए और वर्नियर बी, इन दोनों के पाठ्यांक को हम चेक करेंगे। तो जो वर्नियर ए का पाठ्यांक रहेगा वो जीरो डिग्री और जो वर्नियर बी रहेगा उसका पाठ्यांक 180 डिग्री रहेगा। चूँकि हमने जैसे वहाँ बताया था कि जो हमारी आ, हमारा जो वर्नियर है ए और बी, इन दोनों की जो स्थिति होती है एक दूसरे के विपरीत दिशा में होती है, इसलिए 180 डिग्री का अंतर हो जाता है। फिर स्टेप नंबर चार में हम क्या करते हैं कि जो निचली प्लेट है, निचली प्लेट को हम यहाँ पर ढीला करते हैं और फिर उपकरण को क्षैतिज समतल में घुमाते हुए, क्षैतिज समतल में घुमाते हुए क्या करेंगे कि बिंदु P को लगभग में हम साधेंगे, बिंदु P को लगभग में यहाँ पर साधेंगे। और जब लगभग में बिंदु P को साध लेंगे उसके बाद हम क्या करेंगे कि जो निचली प्लेट है उस निचली प्लेट को हम कस देते हैं। अब निचली प्लेट जब कस जाएगी तो जो निचला मंद गति पेंच है उसकी सहायता से हम क्या करेंगे कि बिंदु P को फिर शुद्धता से हम फिर साधेंगे। बिंदु P को शुद्धता से साधने के बाद फिर अब क्या करेंगे कि जो हमारा ऊपरी प्लेट है उस ऊपरी प्लेट को फिर अब ढीला करेंगे। ऊपरी प्लेट को ढीला करने के बाद उपकरण को क्लॉकवाइज दिशा में घुमाएंगे, बिल्कुल इस तरीके से जैसे हमने बताया था जनरल मेथड में। और फिर बिंदु आर को हम, बिंदु आर को क्या करेंगे, लगभग में लगभग में साधेंगे। बिंदु आर हमारा जो है वो लगभग में सध जाएगा। और इसके बाद फिर हम क्या करेंगे, जो ऊपरी प्लेट को हमने ढीला किया हुआ था उसको हम कस देंगे। और फिर कसने के बाद फिर अपर मंद गति पेच जो है वो अब कार्य करने लगेगा। अपर मंद गति पेच के द्वारा फिर जो बिंदु आर है उसको हम शुद्धता से यहाँ पर फिर साधेंगे। इसके बाद जब शुद्धता से हम साध लेंगे तो जो हमारा वर्नियर ए है, vernier A zero degree zero zero जो मान बताता था उस पर हमारा जो मान आ जाएगा वो कोण पी क्यू आर का मान आ जाएगा, कोण पी क्यू आर का मान। और जो हमारा वर्नियर बी है वो वर्नियर बी जो है वो कोण पी क्यू आर का मान कितना 180 डिग्री ज़्यादा बताएगा। अब इन दो, ये जो दोनों मान आए हैं इन दोनों मानों को जोड़ करके हम इनका औसत निकाल लेंगे। तो औसत जो आएगा वो हमारा पी क्यू आर का जो मान रहेगा वो हमारा मान हो जाएगा, इन दोनों को जोड़ करके जो निकालेंगे। स्टेप नंबर छः जो रहेगा इसमें क्या हम करेंगे कि जो अब हमारा जो दूरबीन है वो दूरबीन बिंदु आर को साधे हुए बिल्कुल इस तरीके से है। अब हम यहाँ पे क्या करेंगे कि निचली प्लेट को ढीला कर देंगे। निचली प्लेट को ढीला करने के बाद हम उपकरण को घुमाएंगे बिल्कुल क्लॉकवाइज दिशा में, और क्लॉकवाइज दिशा में घुमाते हुए बिंदु P को फिर से साधेंगे। अब बिंदु P को अब लगभग में साधेंगे, चूँकि निचली प्लेट ढीली है तो निचली प्लेट जब ढीली है तो लगभग में साधेगी। तो लगभग में साधने के बाद फिर क्या करेंगे कि निचली प्लेट को कस देंगे, और निचली प्लेट को कसने के बाद फिर निचला मंद गति पेंच है उसकी सहायता से बिंदु P को हम फिर शुद्ध रूप में साधेंगे। यहाँ पर जो हमारा दूरबीन है वो बिल्कुल इस तरीके से घूमते हुए P को साध लेगा क्लॉकवाइज दिशा में। क्लॉकवाइज दिशा हमको यहाँ पर ध्यान रखनी है। और जब बिंदु P को साध लेगा तो जो वर्नियर A और वर्नियर B है उनके मान को भी हम देखेंगे, क्या वो मान चेंज हो जाएगा? नहीं, वो मान चेंज नहीं होगा। ये वही मान रहेगा जो हमने स्टेप पाँच में जो मान हमने देखा हुआ था। आ, हमारा जो कोण पी क्यू आर का मान आया हुआ था, पी क्यू आर का जो मान आया था वही मान वर्नियर ए और बी दोनों बताते रहेंगे। <clears throat> तो इसके बाद अब हमने P को शुद्धता से साध लिया है, तो स्टेप नंबर जो हमारा छः है वो हो जाएगा स्टेप छः, निचली प्लेट को ढीला करते हैं तथा दूरबीन को क्लॉकवाइज दिशा में घुमाते हुए बिंदु P को पुनः लगभग में साधते हैं। इसके पश्चात निचली प्लेट को कस देते हैं तथा निचली मंद गति पेंच पेंच की सहायता से बिंदु P को शुद्धता से साधते हैं।
ये हमारा स्टेप छः का कार्य होगा। अब स्टेप सात में हम फिर क्या करेंगे, ऊपरी प्लेट को ढीला करेंगे और ऊपरी प्लेट को ढीला करके फिर क्लॉकवाइज दिशा में घुमाते हुए बिंदु आर को फिर साधेंगे। बिंदु आर को लगभग में हमने साधा, फिर ऊपरी प्लेट को हम कस देंगे। ऊपरी प्लेट को कसने के बाद फिर मंद गति जो ऊपरी प्लेट के लिए जो मंद गति पेच है उसकी सहायता से हम बिंदु आर को फिर शुद्ध रूप से साधेंगे। और जब बिंदु आर को हम यहाँ पर शुद्ध रूप से साध लेंगे तो जो कोण का मान आएगा वो हम देखेंगे कि जो वर्नियर ए है और जो वर्नियर बी है वो जो पिछली बार जो स्टेप पाँच में जो कोण का मान बता रहा था उसके दो गुना मान यह बताएगा, और जो वर्नियर बी है वो भी दो गुना मान बताएगा। तो स्टेप जो नंबर जो सात है इसको हम लिखेंगे कि ऊपरी प्लेट को ढीला करते हैं तथा उपकरण को क्षैतिज समतल में घुमाते हुए बिंदु आर को लगभग में साधते हैं। इसके पश्चात जो हमारी ऊपरी प्लेट ढीली थी उसको हम अब कस देंगे। इसके पश्चात ऊपरी प्लेट को कस देते हैं तथा ऊपरी मंदगति पेंच की सहायता से बिंदु आर को शुद्धता से साधेंगे। अब शुद्धता से साधते हैं और फिर हमको मान प्राप्त होगा वर्नियर ए द्वारा दो गुना मान किसका, कोण पी क्यू आर का, और सेम दो गुना ये भी रहेगा पिछले मान का।
इस तरीके से हमारा स्टेप नंबर छः से जो है, स्टेप नंबर छः और सात जो है ये दूसरी पारी हो गया एक तरीके से। स्टेप नंबर एक से स्टेप नंबर पाँच तक का जो हमने काम किया वो एक पारी में हमने किया और स्टेप छः और सात में हमने दोबारा कोण का मापन कर लिया। पारी से हमारा मतलब यही है कि फर्स्ट पारी एक स्टेप नंबर वन से पाँच तक हम आए, मतलब हमने एक बार कोण का मापन कर लिया। दूसरी पारी का हमारा मतलब ये है कि हमने फिर से कोण पी क्यू आर का मान ज्ञात कर लिया। स्टेप नंबर आठ में हम फिर क्या करेंगे, फिर उसी तरीके से उपकरण जो हमारी दूरबीन है थियोडोलाइट उपकरण की, उसको हम क्लॉकवाइज दिशा में घुमाते हुए निचली प्लेट को फिर ढीला करेंगे। यहाँ से यही वाला स्टेप फिर फॉलो करेंगे, फिर निचली प्लेट को ढीला करेंगे, फिर बिंदु पी को हम लगभग में साधेंगे, उसके बाद निचली प्लेट को फिर हम कस देंगे, फिर शुद्धता से साधेंगे बिंदु पी को और फिर क्लॉकवाइज डायरेक्शन में घुमाते हुए बिंदु आर को साधेंगे स्टेप नंबर सात में जैसे हमने कार्य किया है। तो इस तरीके से फिर ये तीसरी बार हम कोण को माप लेंगे। तो जो आवृत्ति विधि होती है, इस आवृत्ति विधि में हम जैसे कि फेस लेफ्ट और फेस राइट जो दो होता है, फेस लेफ्ट अर्थात आपको जैसे पता है कि फेस लेफ्ट में जो ऊर्ध्वाधर चक्री वो लेफ्ट साइड रहती है, तो ऊर्ध्वाधर चक्री को लेफ्ट साइड रखते हुए तीन बार कोण मापन करेंगे और ऊर्ध्वाधर चक्री को दाईं तरफ रखते हुए हम क्या करेंगे, तीन बार कोण मापन करेंगे। तो तीन तीन छः ये मैक्सिमम होता है, इससे ज़्यादा करने पर हमको उपकरण द्वारा त्रुटि आने लगती है। तो यह एक तरीके से हम कह सकते हैं कि यह एक स्टैंडर्ड है, मानक है, हमको तीन तीन बार ज़्यादा से ज़्यादा करना चाहिए। तो हम तीन पारियों में कोण का मापन किया हमने। स्टेप नंबर छः और स्टेप नंबर सात से यहाँ पे हम लिख लेंगे इसको। स्टेप छः जो हमने किया और जो स्टेप नंबर हमने सात किया, इन दोनों से हमको दूसरी पारी का मान ज्ञात हो गया। दूसरी पारी अर्थात दू, दूसरी बार कोण का मापन। और फिर जब हम स्टेप नंबर आठ करेंगे तो स्टेप नंबर आठ करेंगे जो, तो स्टेप नंबर आठ और स्टेप नंबर नौ करेंगे। स्टेप आठ और स्टेप नौ में सेम वही स्टेप छः और स्टेप सात वाली क्रिया करेंगे। मतलब उपकरण को हम यहाँ से घुमा करके फिर बिंदु P पर ले गया हमने और बिंदु P से उसको लगभग में साधा, फिर उसके बाद शुद्ध रूप में साधा, फिर क्लॉकवाइज दिशा में घुमाते हुए बिंदु P को लगभग में साधा, फिर बिंदु आर को शुद्ध रूप में साधा। अब इसके बाद फिर ये हमारा तीसरा पारी हो गया, अर्थात तीसरी बार कोण का हमने मापन कर लिया। और पहली पारी हमने जो किया है वो स्टेप नंबर वन से लेकर के स्टेप नंबर पाँच तक किया है, वो पहली पारी है हमारी, अर्थात पहली बार का कोण मापन है। स्टेप नंबर वन से स्टेप नंबर नौ तक तीन पारियों में कोण का मापन किया है, तो जो टोटल कोण का मान आएगा वो टोटल कोण का मान हम नोट कर लेंगे। तो तीनों पारियों में कोण का मान बटा में पारी हमारी कितनी हुई, तीन पारी है तो तीन पारी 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 की संख्या यहाँ पे लिख सकते हैं। तो ये हमारी जो हो गई है तीन होगी। हमको क्या देगा, जो कोण पी क्यू आर है, इस कोण पी क्यू आर का जो आ, तीन पारियों का जो औसत मान है, पी क्यू आर का औसत मान ये हमको मिलेगा इससे। तो ये हमारा जो ऑब्जर्वेशन था, इसमें हमारा जो थियोडोलाइट उपकरण की जो ऊर्ध्वाधर चक्री थी वो हाँ बाएं साइड थी। तो ऊर्ध्वाधर चक्री की स्थिति जो थी वो किधर थी, बाईं तरफ। अगर हमको लग रहा है कि जो हमारा मान आया है वो शुद्ध नहीं है, हमको और शुद्ध मान चाहिए, तो और शुद्ध मान के लिए हम क्या करेंगे कि हम जो ऊर्ध्वाधर चक्री है इसका जो फेस है इसको चेंज कर देंगे। और फेस चेंज करने के बाद हम स्टेप नंबर टेन परफॉर्म कर सकते हैं। स्टेप नंबर टेन में हम लिखेंगे कि फलक बदलने के बाद स्टेप वन से स्टेप नौ तक की सभी क्रियाओं को यथावत करते हैं। तथा अंत में प्राप्त मान का प्राप्त मान का फेस लेफ्ट ऑब्जर्वेशन के मान में जोड़कर जोड़कर औसत ज्ञात कर लेते हैं, जिससे शुद्ध रूप में कोण पी क्यू आर का मान ज्ञात हो जाता है। स्टेप नंबर टेन कह रहा है कि आ, हमारा जो फेस राइट ऑब्जर्वेशन होगा उसका वैल्यू और जो फेस लेफ्ट ऑब्जर्वेशन है इन दोनों वैल्यू को जोड़ लेंगे तो हमारा जो औसत मान आएगा, अंतिम रूप से जो औसत मान आएगा वो आएगा Face right observation plus face left observation बटा में दो कर देंगे। इस तरीके से हमको आवृत्ति विधि के द्वारा कोण का जो वैल्यू है वो प्राप्त हो जाता है। तो ये हमारा था रेपिटेशन मेथड अर्थात आवृत्ति विधि।